Welcome back to cyber security informal talk. आज का टॉपिक काफ़ी डिटेल टॉपिक होगा on security hub A W S security. इसमें हम देखेंगे कि क्या स्टेप्स हैं जिसके थ्रू हम A W S security hub को इनेबल कर सकते हैं ए डब्ल्यू एस में। हम TerraformCode भी देखेंगे जिसमें हम सब्सक्राइब करेंगे GuardDuty सर्विस को, जिससे कि GuardDuty अपनी जो फाइंडिंग्स हैं वो Security Hub को दे दे। उसके बाद एक बोनस सेक्शन होगा हमारा जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि हमको क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए जब Security Hub enable हो जाए, उसकी फाइंडिंग्स कैसे चेक करते हैं, उसकी कंप्लायंस रिपोर्ट कैसे चेक करते हैं, डैशबोर्ड्स कैसे यूज़ करते हैं और उसको हम ऑटोमेट कैसे कर सकते हैं सारे प्रोसेस को। तो मैं क्षितिज महाजन एक बार फिर से आपका इस चैनल में वेलकम करता हूँ। Let's get started. तो पहले तो हम देखेंगे ये छः ईजी स्टेप्स हैं जिससे हम A W S security hub को ईज़िली ए डब्ल्यू एस में इनेबल कर सकते हैं। तो पहला है आपको जो है एक अलग से अकाउंट बनाना पड़ेगा Security Hub का। अगर आपका कोई सिक्योरिटी अकाउंट नहीं है तो आप एक नया अकाउंट बना लें। आप इसको ए डब्ल्यू एस कंसोल के थ्रू जाके एक नया अकाउंट आप बना लें। उसके बाद आपको क्या करना है कि उस Security Hub को उस अकाउंट में इनेबल करना है। तो उसके लिए बहुत इजी है, आप उस अकाउंट को सिलेक्ट करें और उसके बाद वहाँ पे एनेबल Security Hub का ऑप्शन आएगा, आप वो बटन क्लिक करेंगे तो वो एनेबल हो जाएगा। हम इसको ये भी देखेंगे कि टेराफॉर्म के थ्रू कैसे कर सकते हैं। छोटा एग्जांपल है, बहुत डिटेल्ड एग्जांपल नहीं है, बट आपको समझने में आसानी होगी अगर आप डेवऑप्स और डेवलपर हैं कि टेराफॉर्म को कैसे हम इजीली यूज़ कर सकते हैं Security Hub को एनेबल करने के लिए। उसके बाद जब आपने ये Security Hub enable कर लिया, उसके बाद आपको कुछ कॉन्फ़िगरेशंस करनी पड़ती हैं। उससे होगा क्या कि जो बाकी सर्विसेज हैं ए डब्ल्यू एस की, उसकी फाइंडिंग्स भी Security Hub में आ जाएंगी। वो कौन-कौन सी सर्विसेज हैं, जैसे कि GuardDuty की, और सेकंड है मैसी, थर्ड है इंस्पेक्टर और फोर्थ है ए डब्ल्यू एस कॉन्फ़िग। जो इंस्पेक्टर है उसके लिए आप कुछ एक्चुअली कॉन्फ़िगरेशन नहीं करना पड़ता, मगर अगर आप मेंबर अकाउंट में इंस्पेक्टर एनेबल करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली Security Hub में आपकी फाइंडिंग भेजना शुरू कर देता है। फोर्थ स्टेप में आपने क्या करना है, अगर आपके पास कोई थर्ड पार्टी टूल्स हैं जैसे आप सिक्योरिटी के लिए यूज़ करते हैं, जैसे कि टेनेबल हो गया आपका वल्नरेबिलिटी स्कैनिंग के लिए, क्वालिस हो गया आपका कंटेनर सिक्योरिटी के लिए, या रैपिड सेवन अगर आप यूज़ करते हैं फॉर कंटेनर सिक्योरिटी और अदर थिंग्स, तो आप इन सबको भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि इन सब की फाइंडिंग्स जो हैं वो Security Hub में आ जाए। एक बार आपकी ये सारी फाइंडिंग्स Security Hub में आने लग जाएंगी तो आपको क्या करना है, आपको डिफ़ाइन करना है अपना कस्टम ComplianceStandards. ये बेस पे होगा आपकी कंपनी के रूल्स एंड रेगुलेशंस पे, आपके अपने यूज़ केसेस पे। तो ये डिफ़ाइन करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आपको ऐसे डिफ़ाइन करना है कि लेटर ऑन आप अपना इवेल्युएट कर सको अपने सिक्योरिटी पोस्चर को अपने एनवायरनमेंट में।
और जो लास्ट स्टेप है वो ये है कि आपको Security Hub का dashboard यूज़ करना है। उसमें आपको अपनी जो फाइंडिंग्स दिखेंगी उसको प्रायोरिटाइज़ करना है। और प्रायोरिटाइज़ करने के बाद उसको आपने इफ़ेक्टिवली रिस्पॉन्ड करना है यूजिंग योर इंसिडेंट स्ट्रेटजीज़। तो इसमें क्या करते हैं सबसे पहले कि जब हमारी फाइंडिंग्स आती हैं तो हम इसको सेवेरिटी के बेस पे इंसिडेंट्स को रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अब हम नेक्स्ट स्टेप में ये देख लेते हैं कि छोटा सा टेराफॉर्म का कोड जो है वो इनेबल भी कर देता है टेराफॉर्म को, और जैसे कि मैंने बोला GuardDuty की जैसे कॉन्फ़िगरेशन हम ऐसे करें कि GuardDuty की जो फाइंडिंग्स आ रही हैं वो भी Security Hub में हमें दिख जाए। तो उसके लिए बहुत छोटा सा कोड है, बट आपको अंडरस्टैंड करने में आसानी होगी, तो इसलिए मैंने ये कोड आपके लिए बनाया है। इसमें हम कुछ भी नहीं कर रहे, पहले हम प्रोवाइडर बता रहे हैं कि कौन से रीजन में हमने ये सब करना है। उसके बाद हमने ये जो हमने अकाउंट बनाया है और उसके बाद हमने क्या किया है कि उस अकाउंट को सब्सक्रिप्शन दिया है, और किस चीज़ का सब्सक्रिप्शन दिया है, GuardDuty का। बस इतना ही हम करेंगे तो GuardDuty की जो फाइंडिंग्स हैं वो Security Hub में आने लग जाएगी। आपको ये डिटेल में और ढंग से बनाना पड़ेगा क्योंकि आजकल टेराफॉर्म में मॉड्यूल्स होते हैं, आपको ईज़िली मॉड्यूल्स भी मिल जाएंगे। मगर अगर आपको ये पता है कि जैसे कि ये रिसोर्स का नाम है, तो अगर आप टेराफॉर्म में सर्च मारेंगे तो आपके इस, इससे रिलेटेड गिटहब में और भी आपके पास बहुत सारे कोड आ जाएंगे। नेक्स्ट हम ये डिस्कस करते हैं कि एक बार Security Hub हमारा इनेबल हो गया और हमने बाकी की AWS SecurityServices जैसे कि GuardDuty, मैसी, इंस्पेक्टर वगैरह कॉन्फ़िगर कर दिया और अपनी थर्ड पार्टी भी कॉन्फ़िगर कर दिया जैसे कि टेनेबल और रैपिड सेवन एक्सेट्रा कॉलेज। तो उसके बाद हम क्या एक्सपेक्ट करें Security Hub में, और इसके लिए चार चीज़ें हैं जो एक्सपेक्ट करनी चाहिए और उसके साथ थोड़े से एक्शंस हैं जो हमको करने भी पड़ते हैं एज ए सिक्योरिटी एडवाइज़र्स। तो सबसे पहले क्या होगा कि जैसे ही आप ये सब इनेबल कर देंगे तो Security Hub में आपकी फाइंडिंग्स आने लग जाएंगी। अब फाइंडिंग्स आने लगेंगे तो आपको उसको रेमिडिएट भी करना पड़ेगा। तो उसकी जो प्रायोरिटी है वो जैसे कि मैंने पहले बताया वो सिविरिटी के बेस पे होगी। Security Hub जैसे ही इनेबल होता है वो एग्रीगेट करने लग जाता है। उस अब सारी फाइंडिंग्स जो बाकी की AWS services से है आपको Security Hub में वो पूरा दिख जाएगा। अब जैसे कि मैंने पहले भी बताया तो GuardDuty की, मैसी की, कन्फिग की और ThirdPartySolutions की ये सारी फाइंडिंग्स आपके पास आने लग जाएंगी। तो पहला एक्सपेक्टेशन तो यही है कि फाइंडिंग्स आने लग जाएंगी। सेकंड क्या है, सेकंड ये है कि आपको डिफ़ाइन करना पड़ेगा अपना स्टैंडर्ड्स, अपना ComplianceStandards. अब ComplianceStandards जो हैं वो इसके बेस पे भी हो सकते हैं। P C I D, D S S जो आपका पेमेंट से रिलेटेड होता है, आईएसओ हो गया, सॉक हो गया टू, तो ये डिफरेंट कंट्रीज़ के बेस पे रेगुलेशंस होते हैं, स्टैंडर्ड्स होते हैं जो आप इनेबल कर सकते हैं। और ए डब्ल्यू एस का अपना फाउंडेशन फ्रेमवर्क भी होता है जो, जो कि आपको हेल्प करेगा इनिशियली कंप्लायंस चेक करने के लिए अपने एनवायरनमेंट का। थर्ड क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, आपको एक dashboard मिल जाएगा। उस डैश, dashboard हो गया, वन सेंट्रल लोकेशन हो गया उसका, मतलब आपके एनवायरनमेंट में कुछ भी हो रहा है आपको एक सेंट्रल लोकेशन में आपको वो सब कुछ कॉम्प्रिहेंसिव व्यू मिलेगा एक, है ना। उससे क्या होगा, आपका जो एनवायरनमेंट है उसका क्या सिक्योरिटी पोस्चर है आपको इमीडिएटली पता लग जाएगा। तो आप क्या कर सकेंगे उसमें, जैसे कि वही फाइंडिंग्स आप देख सकेंगे, असेस कर सकेंगे अपना कंप्लायंस बेस्ड ऑन रेगुलेशन जैसे कि आईएसओ, और उसके बाद आप ट्रैक कर पाओगे। सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि जैसे कि आपने कुछ रेमिडिएट किया तो वो फाइंडिंग्स वहाँ पे रिजॉल्व हुई हैं कि नहीं हुई हैं, ये सारा आप dashboard के थ्रू देख सकेंगे। फोर्थ क्या कर सकते हैं आप, अपना जो ये सारा प्रोसेस है रेमिडिएशन का, इसको ऑटोमेट भी कर सकते हैं। आप अपने सिक्योरिटी इंसिडेंट्स को मच फास्टर और इफ़ेक्टिवली जो है ना उसको रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। आपको एक पीस ऑफ माइंड मिलेगा। और जैसे कि बाकी सर्विसेज हैं ए डब्ल्यू एस की, उनको आप यूज़ करके अपना इंसिडेंट्स आप और बेटर कर सकते हैं। जैसे कि cloud watch, cloud event, bridge event, ये जो सारी सर्विसेज हैं इसको आप कंबाइन करके अपना एक ऑटोमेशन स्टार्ट कर सकते हो, जिसमें आप फॉर एग्जांपल लैम्डा यूज़ कर सकते हो, जिससे कि आप नोटिफिकेशन भेज सकते हो। S Q N, S Q S and S N S services हैं जो आपके क्लाउड वॉच और क्लाउड इवेंट्स और ब्रिज इवेंट्स को आ, देखती रहती हैं, ऑब्जर्व करती रहती हैं, और उनसे ट्रिगर होके आप कुछ फंक्शंस बना सकते हो। जैसे कि अगर आपका कोई इंसिडेंस आया कि आपका कोई सर्वर एक्सपोज है on F T P port twenty one, तो इमीडिएटली आपको एक इंसिडेंस वहाँ पे मिल जाएगा क्लाउड इवेंट के थ्रू या GuardDuty के और या Security Hub के लॉग्स इवेंट के बेस पे। उस इवेंट के बेस पे आप एक लैम्डा फंक्शन चला सकते हो और इमीडिएटली वो पोर्ट क्लोज कर सकते हो या उस सर्वर को आइसोलेट कर सकते हो। तो ये हो गया आज Security Hub का। इसमें और भी हम दूसरी सर्विसेज देखेंगे हम नेक्स्ट वीडियोस में। उसमें हम देखेंगे कि कौन से और सिक्योरिटी टूल्स हैं ए डब्ल्यू एस में जो हमको हेल्प करते हैं और उनको हम कैसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं और उनको हम टेराफॉर्म से कैसे यूज़ कर सकते हैं। उनके थोड़े आर्किटेक्चर के बारे में बात करेंगे, जैसे कि GuardDuty इंस्पेक्टर, हमारा जो वीपीसी है उसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हम डीएमजी जोन्स बना लें, जैसे कि पब्लिक फेसिंग एपीआईज़ हैं तो उनको ज़्यादा ख़तरा होता है एप्लीकेशंस को हैकर्स के थ्रू, तो हम एक डीएमजी जोन बना सकते हैं कि अगर वहाँ पे कुछ हैक भी हो गया तो हैकर के पास उसके बाद दूसरे वीपीसीज जो हमारे प्राइवेट वीपीसीज हैं जिसमें डेटाबेसेस वगैरह हैं, हम उसको आइसोलेट कर दें और हैकर आगे ना जा पाए। क्लाउड ट्रेल्स में भी हम इवेंट्स के बारे में बात करेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। एंड अगर आपने अभी तक ये वीडियो लाइक नहीं की है तो प्लीज़ इसे लाइक कर लीजिए और आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज़ आपको इन फ्यूचर हम बहुत सारे ऐसे वीडियोस बनाने वाले हैं जो सिक्योरिटी एडवाइज़र अगर आप हो या सिक्योरिटी ऑडिटर हो या आप आईटी फील्ड में हो या आप किसी सीसो ग्रुप में हो, तो आपको ये सारे वीडियोस बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। हमारी कोशिश तो यही है कि हम अच्छे से अच्छे वीडियोस बनाएं जिससे कि आपको इमीडिएटली सारे अपडेट्स सारे क्लाउड्स के मिल जाएं। हम सिर्फ ए डब्ल्यू एस पे ही वीडियो नहीं बनाते हैं, हम जी सी पी पे भी बनाते हैं, हम दूसरे रेगुलर रेगुलेटरी स्टैंडर्ड्स जैसे निस्ट स्टैंडर्ड हो गया आपका, पी सी आई स्टैंडर्ड हो गया, आई एस ओ स्टैंडर्ड हो गया, इन सब पे भी वीडियोस बना रहे हैं, माइटियर फ्रेमवर्क पे भी वीडियोस बना रहे हैं। तो आप इसको लाइक कर लीजिए सो दैट आपको इमीडिएटली नोटिफाई हो जाए अगर हमारा नया वीडियो आए। सो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much, have a nice day, bye.